नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ पनीर वाली राजमा की रेसिपी। बहुत ज़्यादा टेस्टी, इसका ग्रेवी बहुत ज़्यादा क्रीमी बनके तैयार होगा। आसान तरीका है, आसान तरीके से हम इसे बनाएंगे। देखिएगा एक बार वीडियो को लास्ट तक, रेसिपी आपको पसंद आएगी। तो चलिए हम बनाते हैं बहुत ज़्यादा टेस्टी पनीर वाली राजमा। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे हम राजमा को पाँच छः घंटे पहले पानी में डाल दिए थे फूलने के लिए, धो के अच्छे से पानी में डाल दिए थे। कम से कम पाँच छः घंटे पहले इसे ज़रूर डाल दीजिएगा, इससे राजमा अच्छे से फूल जाएगा। तो अब हम इसे एक प्रेशर कुकर में डाल दिए हैं, साथ में पानी डाल देंगे इतना कि ये राजमा अच्छे से डूब जाए और आधे इंच करीब इसके ऊपर पानी रहे। तो यहाँ पे एक गिलास, आधा गिलास पानी और हम डाले हैं और थोड़ा सा नमक डाल देंगे, थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे और कुछ नहीं डालना है इसमें। बस यहाँ पे आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिए हैं। बंद करके चार पाँच सीटी हम इसमें लगा लेंगे। तो जब तक राजमा उबल रहा है तब तक एक मसाले का पेस्ट बना लेंगे। इसके लिए दो टमाटर, दो हरी मिर्ची, एक इंच अदरक का टुकड़ा और ढेर सारा लहसुन की कलियां लिए हैं साफ करके, सबको एक साथ हम पीस लेंगे। तो यहाँ पे सबको एक साथ पीस लिए हैं, पेस्ट तैयार कर लिए हैं और राजमा भी उबल गया है। तो इसको अच्छे से हम ठंडा होने दिए हैं खुद से। और यहाँ पे आप देख सकते हैं राजमा बहुत अच्छे से गल चुका है। बहुत सारे राजमा फट भी गया है और एक दो राजमा को प्रेस करके देख लीजिए, अगर आपको लगता है नहीं पका है तो एक दो सीटी और लगा लीजिए। पर यहाँ पे आप देख सकते हैं राजमा बहुत अच्छे से पक चुका है, तो इसे हम साइड में रख देते हैं और अब बनाएंगे ग्रेवी। तो इसके लिए गैस पे कढ़ाई चढ़ाएं, कढ़ाई में डाले हैं सरसों तेल। आप जो भी तेल खाते हैं वो तेल ले लीजिए। और अब इसमें कुछ खड़ा गरम मसाला डालेंगे। तो एक बड़ी इलायची तोड़ के डाले हैं, थोड़े से दालचीनी के टुकड़े छोटे-छोटे हैं तो थोड़े से डाल लिए हैं। दो तीन हरी इलायची तोड़ के डाल लेंगे, चार पाँच यहाँ पे लौंग डाले हैं, दो साबुत लाल मिर्ची और एक तेज पत्ता डाल लेंगे। एक चम्मच के करीब हम यहाँ पे जीरा डालेंगे और थोड़ी देर इसे हम भून लेंगे। थोड़ी देर भून लेंगे, इसके बाद इसमें डालेंगे प्याज। तो यहाँ पे हम इसे थोड़ी देर भून लिए हैं और अब इसमें दो मीडियम साइज के प्याज को महीन चॉप करके डाल दिए हैं। और अब इस प्याज को हमें अच्छे से सॉफ्ट होने तक भूनना है। प्याज का कलर चेंज हो जाएगा, एकदम ब्राउन हो जाएगा, तब तक आपको इसे भूनना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, प्याज से तेल अलग हो गया है। तो अब इसमें हम सूखे मसाले ऐड कर लेंगे। यहाँ पे गैस को बिल्कुल सिम कर दीजिएगा और आधा चम्मच यहाँ पे धनिया पाउडर, आधा चम्मच हम ये जीरा पाउडर डाले हैं और यहाँ पे ये आधा चम्मच सौंफ का पाउडर है, ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा इसमें टेस्ट और खुशबू दोनों आता है। आधा चम्मच ये कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर है और ये एक चौथाई चम्मच तीखा वाला मिर्ची पाउडर हम लिए हैं। कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर से ये तीखा नहीं होगा, बस इसका कलर बहुत सुंदर आ जाएगा।
और कुछ सेकंड के लिए हम इसे भून लिए हैं और अब इसमें हम डाल देंगे टमाटर, अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची का जो पेस्ट बनाए थे। तो पूरा यहाँ पे डाल देंगे और अब हमें मसाले को फिर से अच्छे से भुनना है तब तक जब तक मसाले से तेल अलग न दिखने लगे। तो यहाँ पे हम नमक ऐड कर लेंगे। टेस्ट के अनुसार आप नमक डाल लीजिए। नमक राजमा को उबालने के टाइम में भी हम डाले हुए हैं, तो ध्यान से नमक डालिएगा। तो नमक डाल दिए हैं और बस इसे हम चलाते हुए भून लेंगे। बीच बीच में आप चाहे तो कवर कर सकते हैं। कवर कर देने से थोड़ा जल्दी टमाटर पक जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाले से तेल अलग दिखने लगा है। मसाला हमारा अच्छे से भुना गया है। तो अब इसमें हम डालेंगे मलाई। दो चम्मच घर का मलाई, घर के दूध के ऊपर का जो छाली रहता है ना, वही हम डाल रहे हैं। इससे ये ग्रेवी बहुत ज़्यादा क्रीमी बनके तैयार होगा। अगर आपको मलाई नहीं पसंद है तो यहाँ पे दो चम्मच दही भी डाल सकते हैं, पर मलाई अगर आपको पसंद है ना तो मलाई ही डालिएगा। मलाई से बहुत ज़्यादा टेस्टी और क्रीमी दोनों बनके तैयार होता है इसका ग्रेवी। तो यहाँ पे मलाई डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मलाई डाल के इसे मिलाएंगे ना तो बहुत अच्छे से ये मिल जाता है। आपको अलग से मलाई को फेंट के डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। थोड़ी देर हम इसे भून लेंगे। यहाँ पे इसमें थोड़ा सा कसूरी मेथी का पाउडर हम डाल रहे हैं। कसूरी मेथी को गर्म कर लीजिए और फिर क्रश करके डाल लीजिए थोड़ा सा। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पे मसाला हमारा बहुत अच्छे से तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से ये भुना गया है, बहुत अच्छी खुशबू आने लगेगी, आपको पता चल जाएगा कि मसाला तैयार है। तो इसमें हम ये राजमा डाल देंगे और राजमा में जो पानी था ना उसके साथ ही हम यहाँ पे डाल दिए हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और ग्रेवी आप जैसा रखना चाहते हैं उस हिसाब से यहीं पे पानी डाल दीजिए। तो हम यहाँ पे आधा कप के करीब पानी डाल देंगे। थोड़ा सा पानी यहाँ पे हम और डाले हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर यहीं पे हम इसमें पनीर डाल देंगे। राजमा हमारा पहले से पका हुआ है बहुत अच्छे से, तो पनीर डाल देते हैं। पनीर को जैसे भी शेप में जितना बड़ा छोटा आप चाहे तो कट कर सकते हैं और अगर आपको फ्राई किया हुआ पनीर पसंद है तो पनीर को फ्राई करके डाल सकते हैं। हम यहाँ पे बिना फ्राई किए हुए पनीर डाले हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर कवर करके चार से पाँच मिनट आप इसे पका लीजिए। स्लो और मीडियम के बीच गैस का फ्लेम रखिएगा। तो इसे अच्छे से हम मिक्स कर दिए हैं और अब कवर कर देते हैं। नमक चेक कर लीजिएगा, हम यहाँ पे चेक कर लिए हैं तो एकदम परफेक्ट है। और कवर कर दिए, चार पाँच मिनट हम इसे कवर करके पका लेंगे। और यहाँ पे पाँच मिनट हम कवर करके पका लिए हैं और ये पनीर वाली राजमा पूरी तरह से बनके तैयार है। आपको जैसा ग्रेवी चाहिए आप उस हिसाब से पानी रखिएगा। हम यहाँ पे थोड़ा सा गाढ़ा बनाए हैं और ये पूरी तरह से तैयार है। यहाँ पे हम गरम मसाला पाउडर डाल देंगे आधे चम्मच के करीब और ढेर सारा कटे हुए धनिया का पत्ता डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे।
और थोड़ी देर के लिए हम इसे कवर कर देंगे ताकि गरम मसाला और धनिए के पत्ते का फ्लेवर सब्जी में अच्छे से आ जाए। तो यहाँ पे हम इसे थोड़ी देर के लिए कवर कर देते हैं और अब हम इसे सर्व कर लेंगे। ये पूरी तरह से तैयार है सर्व करने के लिए। बहुत ज़्यादा टेस्टी पनीर वाली राजमा ये बनके तैयार है। एक बार ट्राई कीजिएगा, इसका ग्रेवी भी आप देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा क्रीमी, बहुत ज़्यादा टेस्टी इसका ग्रेवी बनके तैयार होता है। एक बार ट्राई कीजिएगा और हमें ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर कुछ अच्छा नहीं लगता है तो वो भी हमें ज़रूर बता दीजिए ताकि हम उसे सुधार सकें। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।